कुछ दिन पहले आए ताकते तूफान ने एक और जहां देश के तटवर्ती क्षेत्रों में तो खासी तबाही मचाई, तो वहीं इस विनाशकारी तूफान के निशान मैदानी इलाकों में भी देखने को मिल रहे हैं। ताकते तूफान की वजह से मौसम में हुए बदलाव के चलते मैदानी इलाकों में लगातार बारिश ने जहां आम जनजीवन को अस्त व्यस्त कर दिया, साथ ही ईंट भट्टा उद्योग की कमर भी तोड़ दी है। आपको बता दें कि Bagpat में तूफान के कारण लगातार हुई बरसात ने ईंट भट्टों पर चल रही ईंट पथाई के काम को बुरी तरह प्रभावित कर दिया है, जिसकी वजह से ईंट भट्टा मालिक को औसतन 8 से 10 लाख रुपए का नुकसान इसलिए उठाना पड़ रहा है। ईंट भट्टा संचालकों का कहना है कि इस बेमौसमी बरसात ने बड़ी संख्या में कच्ची ईंटों को नष्ट कर दिया है, जिससे भट्टा उद्योग आर्थिक संकट में फंस गया है और ईंट भट्टे बंदी की कगार पर आ गया है।
इसमें जो ये ताउते तूफान आया, इससे जो भारी बारिश हुई, हमारे प्रत्येक भट्टे में कच्ची ईंट सारी खुर्दबुर्द हो गई। उनमें हमें करीब करीब 8 से 10 लाख प्रति भट्टे का हमें नुकसान है। ये इतना भारी नुकसान है, सारे हमारी आग रुक गई, मजदूर बेरोजगार हो गया और ये भट्टा बंदे कगार पर आ गया। आज वर्तमान स्थिति में
करीब कितने भट्टे हैं?
करीब 400 भट्टे हैं Bagpat में और ये इस कोरोना काल में सारे विकास कार्य ठप हैं, पक्की ईंट बिक नहीं रही, इन्हें हम कहाँ से मजदूरी दें? तो हमारी सरकार से मांग है, हमारे जो विनिमय शुल्क है उसमें छूट दी जा, हमें एक आर्थिक पैकेज दिया जा और भट्टे को चलाने का जो 30 जून बंदी की कार्रवाई है उसे 15 दिन का कम से कम एक्स्ट्रा में टाइम दिया जा, जो हमारा कच्चा माल है उसे हम फूंक लें।
कोरोना काल में अधिकतर उद्योग धंधे बंद पड़े होने से ईंट भट्टा उद्योग बड़ी संख्या में मजदूरों को रोजगार उपलब्ध कराने का जरिया बना हुआ है, लेकिन अब ताकते तूफान की मार के बाद मजदूरों के सामने भी रोजगार का संकट खड़ा हो गया है।
जी, बारिश होने से हमारी ईंटें सारी गल गई, जिससे भट्टे में भराई बंद हो गई। भट्टा जलाई का भी काम रुक गया। हमारे पास कुछ भी नहीं बचा है, जिससे भट्टा बंद हो गया है। भट्टा बंद होने से हमारा जो कुछ परिवार का खर्चा उठा रहे थे या कोरोना के कारण जो रोग पर प्रतिबंध लगा है, इसके कारण सारा काम बंद हो गया है, जिससे हमारा परिवार बहुत दुखी है।
भट्टा यूनियन ने जिला प्रशासन से ईंट भट्टों की बंदी के समय को 15 दिन बढ़ाने की मांग की है। आपको बता दें कि पहले प्रशासन ने ईंट भट्टों की बंदी 30 जून को निर्धारित की थी।
कुछ दिन पहले आए विनाशकारी तूफान ताउते ने तटवर्ती इलाकों में तो तबाही मचाई थी, वहीं मैदानी इलाकों में भी खासा नुकसान पहुंचाया है। Bagpat जिले की बात करें तो ताउते तूफान के असर के कारण जो मौसम में बदलाव हुआ है, उस बदलाव के चलते जो रुक रुक के कई दिन तक बारिश चली है, उस बारिश ने Bagpat के ईंट भट्टा उद्योग की कमर तोड़ के रख दी है। देखा जाए तो इस वक्त जो है ईंट पथाई का सीज़न है। यहाँ कच्ची ईंटों को पहले जो है आकार दिया जाता है, उसके बाद भट्टे में उनको फायर में डाला जाता है। ऐसे इस बारिश ने फिलहाल जो है जो कच्ची ईंटें थी उनको पूरी तरह से खुर्द-बुर्द कर दिया है, नुकसान कर दिया है। माना जा रहा है कि Bagpat के करीब 400 भट्टों में प्रत्येक भट्टे पे 8 से 10 लाख रुपए का नुकसान है। वहीं ईंट भट्टा निर्माता संघ के महामंत्री ने मांग की है कि इस बड़े नुकसान को देखते हुए जहां इन्हें समय अवधि में छूट दी जाए, वहीं इसके साथ साथ इन्होंने आर्थिक पैकेज की मांग भी की है। विवेक कौशिक, Punjab Kesari, Baghpat.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।